यह पब जी वाला है क्या? मेरा मार्क दर्शन कीजिये कि मैं इस स्थिती को कैसे सम्हालूँ धन्यवार्द पारीनी कृप्या इस पर अपने विचार प्रकट करें यह पब जी वाला है क्या? यह तो फ्रेंट लाइन वाला होगा यह यह समस्या भी है समाधान भी है हम यह चाहें कि हमारे बच्चे टक्नोलोजी से दूर चले जाएं फिर तो वो एक प्रकार से अपने सारी जिंदिगी से प्रकार से पीछे की तरब जाना शुरू होगा और इसलिए उसको यह टक्नोलोजी के समन में प्रोच्साहित करना चाहिए लेकिन उस टक्नोलोजी का क्या उप्योग करता है क्या टक्नोलोजी उसको रोबोर्ट बना रही है क्या या इंसान बना रही है अगर माबाब थोड़ी रूची लें कभी खाना खाते समय चर्चा करें टक्नोलोजी की बताइए भई इन दिनों क्या चल रहा है टक्नोलोजी के ख्षेतर में क्या नहीं आया है किस प्रकार के नज़ने एपस आये हैं उसमें क्या होता है तो इस बच्चे को लगेगा कि मैं जो कर रहा हूँ मेरे बाबाब हो सकता है मेरी मदद करेंगे तो पहला काम तो आप किसु को रोग ने मैं देख रहा हूँ यहां करीब करीब हर एक के हाथ में मुबाइल फोन है कि हो सकता है कुछ लोग यहां प्रदान मंदिर के कारेकम में होंगे लेकिन कोशिश करते होंगे दोस्त को बताने के लिए मैं यहां बैठा हूँ कि इससे क्या होता है कि दीरे दीरे हम सिकूरते चले जा रहे हैं टेकनलोजी हमें अगर सिकूर देती है हमें नेरो बना देती है हमारी सोज भी बड़ी नेरो बन जाती है तो शायद हमें जीवन को बहुत बड़ा नुक्शान हो था टेक्नोलोजी का उप्योग हमारे एक्सपांसिंट के लिए होना चाहिए मेरे सामर्थ हमें बढ़ोतरी के लिए होना चाहिए